Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question number eight, insert 16 rational numbers between 2.1 and 2.2। अब देखिए 2.1 और 2.2 के बीच में इंसर्ट करने के लिए हमें रेशनल नंबर्स बहुत सारे मिल जाएंगे, ठीक है, इनफाइनाइट नंबर्स हैं 2.1 और 2.2 के बीच में, लेकिन हम किस मेथड का यूज करेंगे जो इजी हो, मतलब ऐसा मेथड जिससे कि इजीली हम फाइंड कर लें 16 रेशनल नंबर्स, ठीक है। तो इजी वे में फाइंड करने के लिए हमें यूज करना पड़ेगा इसके लिए खास तौर पर मेथड नंबर थ्री यदि यूज करते हैं तो बिल्कुल हार्ड हो जाएगा, तो वो यूज नहीं करेंगे हम। मेथड नंबर टू यूज करेंगे जो कि जिसको बोलते हैं हम लोग एलसीएम मेथड, राइट। तो मेथड नंबर टू पढ़े होंगे आप R S Aggarwal में और उसी बुक का क्वेश्चन है ये, तो आप जो है बिल्कुल देख सकते हैं मेथड नंबर टू, उसी के हेल्प से करेंगे हम यहाँ पर। अब बहुत आसानी से आप देखेंगे कि ये आसानी से निकल जाएगा। चलिए यहाँ पर सॉल्व करते हैं। पहले क्या करते हैं कि हम ये दोनों रेशनल नंबर्स को ले लेंगे। सो वी हैव, हमारे पास है 2.1 एंड यहाँ लिख देते हैं हम 2.2। अब इनके बीच में हमें 16 रेशनल नंबर्स को लाना है, तो क्या करना पड़ेगा, पहले डेसिमल से इसको हटा करके हम पहले इसको कन्वर्ट करेंगे रेशनल नंबर के फॉर्म में। तो इसको लिख सकते हैं 10 से मल्टीप्लाई करेंगे ऊपर और नीचे तो ये बन जाएगा। तो multiplying by 10 in on both sides, on both numbers, तो मिलेगा हमें टू ट्वेंटी वन अपान टेन। तो आप जानते हैं मल्टीप्लाई करेंगे तो डिवाइड भी करना पड़ेगा, तो ट्वेंटी वन अपान टेन मिल जाएगा और ये मिल जाएगा ट्वेंटी टू अपान टेन। तो देखिए 2.1 जो है इक्विवेलेंट है ट्वेंटी वन अपान टेन के और ट्वेंटी टू पॉइंट टू जो है इक्विवेलेंट है ट्वेंटी टू अपान टेन के। अब देखना है कि ट्वेंटी वन अपान टेन और ट्वेंटी टू अपान टेन के बीच में कितने रेशनल नंबर्स को हम इंसर्ट कर सकते हैं। तो अभी क्या करना पड़ेगा कि इसमें आपको कोई नहीं मिल रहा, मतलब हमें, हमें कितना डालना है इसमें 16 रेशनल नंबर्स आपको इंसर्ट करना है। तो 16 करने के लिए हम देख रहे हैं कि 21 और 22 में कोई डिफरेंस ही नहीं है, मतलब 21 के बाद डायरेक्ट 22 आ जाता है, तो 21 और 22 के बीच में कोई भी नहीं है। तो हम क्या करेंगे, 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे और फिर चेक करेंगे कि इसमें कितना का डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। तो यदि आप 10 से मल्टीप्लाई करते हैं तब भी आपको 16 रेशनल नंबर नहीं मिलेंगे, क्योंकि यदि आप 10 से मल्टीप्लाई करते हैं, जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, 21 इंटू टेन करते हैं अपान टेन इंटू टेन करते हैं और यहाँ पे ट्वेंटी टू अप इंटू टेन हो जाएगा और अपान टेन इंटू टेन करते हैं, यहाँ मिल जाएगा टू हंड्रेड टेन अपान यहाँ हो जाएगा हंड्रेड और ये हो जाएगा टू हंड्रेड ट्वेंटी अपान हंड्रेड। तो आप देख सकते हैं कि हंड्रेड और हंड्रेड ये डिनोमिनेटर तो इक्वल है, लेकिन न्यूमरेटर के बीच में जो नंबर्स का डिफरेंस है वो थोड़ा सा बढ़ चुका है। तो आपको यहाँ पर कितने नंबर्स मिल सकते हैं, देखिए 210 के बाद आता है 211, फिर 200 आएगा 12, फिर 213, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, तो 20 आ जाएगा डायरेक्ट यहाँ पर। तो इसका मतलब कि ये केवल 10 ही नंबर मिल सकते हैं, मतलब कि 10 क्या 8 ही नंबर मिलेंगे बस, केवल नाइन, सॉरी नाइन नंबर्स। तो 9 नंबर्स तो निकालना नहीं है, हमें निकालना है 16 रेशनल नंबर्स, इसलिए हम 10 से मल्टीप्लाई नहीं करेंगे बल्कि कर देंगे 100 से मल्टीप्लाई, ठीक है। तो 100 से कर देंगे तो हमें आसानी से इसके बीच में बहुत सारे रेशनल मिल जाएंगे, उनमें से हम कोई भी 16 जो है चूज कर लेंगे।
चलिए हम यहाँ पर करते हैं मल्टीप्लाई हंड्रेड से। तो यहाँ पर टेन से ना करके हम कर देंगे हंड्रेड से मल्टीप्लाई। तो so multiplying by hundred again, multiplying by hundred in both numbers, in both rational numbers, in numerators and denominators, both, in both numerator and denominators, okay. तो न्यूमरेटर में और डिनोमिनेटर दोनों मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिल जाएगा हमें, मिल जाएगा twenty one zero zero upon one thousand, और यहाँ मिल जाएगा हमें twenty two zero zero upon one thousand. तो अब आप देख सकते हो कि टू थाउजेंड वन हंड्रेड और टू थाउजेंड टू हंड्रेड के बीच में आपको लगभग वन हंड्रेड नाइन्टी नाइन नंबर्स मिल सकते हैं इंटीजर्स, क्योंकि डिनोमिनेटर तो यहाँ पर इक्वल है, बस हमें न्यूमरेटर में ही डिफरेंस निकालना है। तो हम क्या कर सकते हैं, we can write is, we can write it like this. तो यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, सॉरी यहाँ पर इसको हटा देते हैं। We can write like this, we can write, ये मिल जाएगा हमें twenty one hundred upon one thousand. ये जो नंबर है ये इक्विवेलेंट है टू पॉइंट वन के, है ना। जब वन थाउजेंड डिवाइड करेंगे तो ये टू पॉइंट वन आ जाएगा। तो खैर इससे ये जो नंबर है वो लेस है, ये नंबर क्या है, छोटा है, किससे, two thousand one hundred one से अपान वन थाउजेंड जो रखेंगे यहाँ पर इससे, मतलब कि two thousand one hundred one upon one thousand, ये जो है बड़ा नंबर है two thousand one hundred upon one thousand से, और इससे भी बड़ा नंबर है two thousand one hundred two upon one thousand. और ऐसे ही आप चलते जाइए और आपको मिल जाएंगे सिक्सटीन rational numbers आसानी से, ठीक है। Two thousand one hundred four upon one thousand, फिर is less than two thousand one hundred and five upon one thousand, फिर ऐसे ही करते जाएंगे आप जब तक कि, अ, two thousand five upon one thousand, ऐसे ही यहाँ पे हो जाएगा फिर, अ, लेस देन और two thousand one hundred six upon one thousand, फिर लेस देन। देखिए यहाँ पर आया टू थाउजेंड वन हंड्रेड सिक्स आया अभी, हमें जाना है कहाँ तक, टू थाउजेंड टू हंड्रेड तक जाना है। तो हम इसमें मतलब कि एक्चुअली 199 नंबर्स इंसर्ट कर सकते हैं ओके तो लेस देन यहाँ पर आ जाएगा 2107 upon 1000 and it is less than one two thousand one hundred eight upon one thousand and less than two thousand one hundred nine upon one thousand तो यहाँ पर एक बात समझिएगा जो मैं यहाँ पे बताना चाहता हूँ, क्योंकि आपके जो बुक में जो आंसर दिया हुआ है, ठीक है, यहाँ पे 110 हो जाएगा ये अपान 1000 तो ऐसे ही मतलब डॉट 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 करके जो है आप चले जाएँगे लेस देन यहाँ तक होगा, और ये यहाँ पर हो जाएगा 2199 अपान ये 1000 ये मतलब लास्ट वाला नंबर होगा, उसके बाद से ये आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद आप लिख सकते हैं ये वाला नंबर। तो एक्चुअली जो आंसर दिया है आपकी बुक में वो लिखा इस तरीके से है, यहाँ पर कि यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपकी बुक में जो आंसर लिखा है वो इसको लिया है। देखिए पहले पहला जो आंसर लिखा है वो ये लिखा है, इसको ले लिया, मतलब पांचवें वाले नंबर को लिया है, उसके बाद से दसवें वाले को लिया है ये वाला नंबर, उसके बाद से इसके पांच, इसमें जो इसके बाद वाला पांच बार, माने इसके सॉरी मतलब ये पांचवी बार जो आएगा इसके बाद फिफ्थ पोजीशन पर, इसके बाद इस नंबर के बाद उसको लिया है। फिर मतलब पांच पांच को जो पांच पांच वाले इंटरवल पे जो आ रहे हैं rational numbers, केवल उनको चूज करके सिक्सटीन ले लिया है और वही आपके आंसर में दे दिया है, ठीक है। मीन्स आप इनमें से जैसे two one zero zero upon one thousand और two one zero one upon one thousand ऐसे करके मतलब किसी भी सिक्सटीन को आप ले लीजिए, क्योंकि यहाँ से लेकर के यहाँ से लेकर के और यहाँ इसके आगे वाला जो नंबर है वो क्या है, इसके आगे वाला जो नंबर है वो ये है, रुकिए थोड़ा सा मैं इसको इसको मैं लिख देता हूँ यहाँ पर। इसके आगे वाला जो नंबर है वो है आपका is less than is less than ये हो जाएगा two thousand two hundred upon one thousand, यही लास्ट वाला नंबर है। और ओके ठीक है, दिख रहा है आपको। तो यहाँ पर देखिए ये जो लास्ट वाला नंबर है, इस वाले नंबर और इस वाले नंबर के बीच में लगभग 199 नंबर्स मिल जाएंगे। इनमें से केवल आंसर में आपके R S Aggarwal के जो बुक के आंसर दिया हुआ है उसमें केवल ये पांचवा वाला यूज किया है पहले पहले ये वाला नंबर, उसके बाद से ये नंबर लिया है, उसके बाद से इसके पांच वाला जो मतलब इसके आगे नेक्स्ट फिफ्थ पोजीशन पर जो आएगा उसको लिया है। मीन्स आपका आंसर ऐसे लिखा हुआ है कि two one zero five required sixteen rational numbers are two one zero five upon one thousand, और दूसरा लिखा है आपको टू वन वन जीरो मतलब दो सौ दस कर दिया। देखिए टू तो कॉमन रहेगा दोनों में, यहाँ लिखा है वन हंड्रेड फाइव, यहाँ लिखा है वन हंड्रेड टेन, ठीक है, और वन हंड्रेड टेन लिखा है तो दूसरी बार क्या लिखेगा? लिखेगा two thousand one hundred fifteen upon one thousand और उसके बाद ले लिया है two thousand one hundred one, यहाँ पे हो जाएगा फिफ्टीन के बाद क्या आता है? ट्वेंटी आता है तो two thousand one hundred twenty upon यहाँ हो जाएगा वन थाउज़ेंड, उसके बाद से फिर उसके बाद ट्वेंटी फाइव लिया है two thousand one hundred twenty five upon one thousand, उसके बाद लिया है two thousand one hundred and thirty upon one thousand, उसके बाद से two thousand one hundred thirty five upon one thousand. आप चेक करेंगे आपको आंसर में तो आप चेक करेंगे यही सब दिया हुआ है, क्योंकि आप इसको कन्वर्ट करेंगे डेसिमल में तो डॉट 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 करते करते जो है सब कुछ दे दिया है सिक्सटीन नंबर्स, मतलब ऐसे करके आप सिक्सटीन नंबर्स निकाल लीजिए, बिल्कुल वही नंबर आएँगे जो आपके बुक में दिया हुआ है। लेकिन जरूरी नहीं है कि आप यही सारे नंबर्स लिखिए, जरूरी नहीं है, मतलब ये भी आंसर है लेकिन जरूरी नहीं कि आप यही लिखें, आप जो है इनमें से कोई भी ले सकते हैं। मतलब कि यहाँ से पहले से ही क्यों नहीं उठा लें हम यहाँ पर, मतलब कि फर्स्ट वाला नंबर ले लें, उसके बाद सेकंड ले लें, उसके बाद थर्ड ले लें, फोर्थ ले लें, फिफ्थ ले लें, सिक्स ले लें, ऐसे लेकर के सिक्सटीन तक ले लें तो हमारा आंसर हो जाएगा। क्यों हमें उसमें चूज करना कि ये two thousand one hundred five upon one thousand choose करना, उसके बाद से उसके बाद ये लेना, उसके बाद ये लेना, मतलब थोड़ा सा लेंथी हो जाएगा, राइट। तो हम यहीं से चूज कर लेते हैं और यहाँ से चूज करेंगे तो हमें इसको डेसिमल में कन्वर्ट करना पड़ेगा बस। तो हम यदि यहाँ से चूज करते हैं तो डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो हमारा जो एक्चुअल आंसर हो जाएगा sixteen, sixteen, sixteen numbers, sixteen जो नंबर्स मिल जाएँगे rational numbers, वो यहाँ से लेकर के आप काउंट कर सकते हो। यहाँ से ये हो जाएगा first, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten, ऐसे करके इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, तो सिक्सटीन तक ले सकते हैं यहाँ पर। मतलब वन हंड्रेड टेन हो गया ये, वन हंड्रेड यहाँ हो जाएगा two thousand one hundred eleven upon one thousand, फिर two thousand one hundred twelve upon one thousand, ऐसे करते करते हम सिक्सटीन तक जाएँगे और वो सारे हमारे आंसर हो जाएँगे, ठीक है। तो ये आप पर मैं छोड़ रहा हूँ, ये आप कर सकते हैं बिल्कुल। मैंने आपको समझा दिया कि आखिर यहाँ पर करना कैसे है, ओके। तो यदि कोई भी डाउट होता है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, लेकिन वैसे मेरे ख्याल से डाउट नहीं होगा आपको, तो बिल्कुल आप ये कर लीजिएगा, okay. Thank you so much for watching, bye.